वाइज क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। पहली क्लास है दोस्तों। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान। क्वेश्चन नंबर पहला है यहाँ पे भौगोलिक स्थिति से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित किस सीमा के अंतर्गत आता है? दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश सीमा, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, सीतापुर। उत्तर प्रदेश राज्य का सीतापुर जिला नेपाल के साथ सीमा अपनी सीमा साझा नहीं करता है। नेपाल भारत का पड़ोसी देश है जो 560 किलोमीटर उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है। उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश राज्य के साथ जिलों की सीमा नेपाल के साथ लगती है। सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, महाराजगंज, बहराइच, लखीमपुर खीरी, पीलीभीत, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, बलिया। उत्तर प्रदेश का बलिया जिला बिहार की सीमा पर स्थित है। उत्तर प्रदेश की सीमा देश के नौ, आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश राज्यों के साथ लगती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश उत्तर प्रदेश राज्य के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी, नेपाल। उत्तर प्रदेश नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। उत्तर प्रदेश के साथ जिले पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, फिफ्थ है क्वेश्चन नंबर, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला इस राज्य के अन्य जिलों से घिरा हुआ है, यानी किसी भी अन्य राज्य या देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? आपको बताना है। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, हरदोई। उत्तर प्रदेश का हरदोई जिला किसी अन्य राज्य या देशों के साथ सीमा साझा नहीं करता है। हरदोई जिसके पूर्व में सीतापुर, पश्चिम में फर्रुखाबाद, उत्तर में लखीमपुर खीरी, शाहजहांपुर, दक्षिण में उन्नाव व लखीम लखनऊ जिले में जिले से घिरा हुआ है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अलीगढ़। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, इलाहाबाद, मिर्जापुर, आगरा, इटावा, झांसी, ललितपुर, बांदा, चित्रकूट, सोनभद्र, जालौन, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़, सहारनपुर, शामली, गौतम बुद्ध नगर, मथुरा, बागपत, ये सभी जिले हरियाणा राज्य के साथ सीमा साझा करते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है, उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करती है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इनमें शामिल नहीं है?
तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी ओडिशा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कुल कितने राज्य जिले हैं आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 75। उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले, 18 मंडल हैं। लखनऊ इसकी राजधानी है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 है, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 8। उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा कुल 8 राज्यों को स्पर्श करती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 है, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएं कितने राज्यों के साथ लगी हुई हैं आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी 8। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? तो राइट आंसर बनेगा option D Sant Ravidas Nagar. Option D सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 है, उत्तर प्रदेश राज्य का भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा चौथा स्थान है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है, भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श कर, करता है? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 है, प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 14, UPSIDA का फुल फॉर्म क्या है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 है, उत्तर प्रदेश दिवस निम्न में से किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी 24 जनवरी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, उत्तर प्रदेश को पहले संयुक्त प्रांत के रूप में जाना जाता था, इसे किस वर्ष उत्तर प्रदेश का नाम दिया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1950। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 है, संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश के रूप में नाम बदलने के बाद उत्तर प्रदेश का पहला राज्यपाल कौन था? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पर option B Hormasji Firoz Shah Modi. Option B यहाँ पे सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी सुचेता कृपलानी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है, इनमें से कौन सा है? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी सारस इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्न में से किसने उत्तर प्रदेश राज्य के राज्यपाल का पदभार कभी नहीं संभाला है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए श्री चंद्र भानु गुप्ता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है, उत्तर प्रदेश राज्य में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया है? दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी वर्ष 1989।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है, उत्तर प्रदेश राज्य में निम्न में से किस लोकायुक्त का कार्यकाल सर्वाधिक रहा है? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी न्यायमूर्ति N K Mehrotra. Next question, question number 23 है, निम्नलिखित में से कौन सा कभी भी उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा है? तो राइट आंसर बनेगा option A N D Tiwari. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, राम नाईक ने वर्ष किस वर्ष में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में शपथ ली थी? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए 2014। 22 जुलाई 2014 को राम नाईक ने लखनऊ में उत्तर प्रदेश के 27वें राज्यपाल के रूप में शपथ ली थी। वह महाराष्ट्र के पूर्व केंद्रीय मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, उत्तर प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए 1 अप्रैल 1937 इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में एक जिला नहीं है? तो राइट जवाब बनेगा option C Dehradun. Question number 27 है, निम्न में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दो राज्य भाषाओं में से एक है? तो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए उर्दू। अगला क्वेश्चन 28 क्वेश्चन नंबर, दिए गए विकल्पों में से गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन करें। तो सही जवाब बनेगा option D Kaushambi Vaishali. Option D यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पे पहला दिया गया अमेठी का मुख्यालय गौरीगंज है, सोनभद्र का राबर्ट्सगंज और कुशीनगर का पडरौना और कौशाम्बी का मंझनपुर बनेगा दोस्तों। तो ऑप्शन डी यहाँ पे कौशाम्बी का वैशाली दिया गया है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, उत्तर प्रदेश का प्रथम राज्यपाल इनमें से कौन सा था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी सरोजिनी नायडू। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 है, यूनाइटेड प्रोविंस कब उत्तर प्रदेश बना? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1950। क्वेश्चन नंबर 31 है, उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पक्षी कौन सा है? तो यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी सारस। क्वेश्चन नंबर 32 है, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी क्या है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी सारस दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का राजपक राजकीय पशु है आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बारहसिंघा।
क्वेश्चन नंबर अगला थर्टी फोर, किस शहर को अभी तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है दोस्तों? तो राइट जवाब बनेगा option C Aligarh. Question number thirty five है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश राज्य में कितने ग्राम पंचायत हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा लगभग बावन हजार। इसका सही जवाब बनेगा। वर्तमान में लगभग अट्ठावन हजार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतें हैं दोस्तों, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन है Purushottam Das Tandon. Next question, question number thirty seven है दोस्तों, ब्रज भाषा बोलने वालों का घर किस क्षेत्र में आता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा निचली दोआब। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, उत्तर प्रदेश का प्रथम लोकायुक्त कौन था? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा Vishambhar Dayal. Next question, question number thirty nine, Uttar Pradesh लोक सेवा न्याय न्यायाधिकरण किस वर्ष स्थापित हुआ था? तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ छिहत्तर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, जलवायु से संबंधित उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या है, इनमें से कितनी है? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी नौ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है दोस्तों, नदी घाटी से संबंधित फोर्टी वन क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में नहरों के माध्यम से सतह के पानी की बेहतर आपूर्ति प्रदान करने के लिए इनमें से कौन सा प्रमुख सिंचाई और बहुउद्देशीय परियोजनाओं में से एक नहीं है, आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा वर्षा जनक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, उत्तर प्रदेश राज्य में टिहरी बांध परियोजना किस देश के सहयोग से पूरी की जाएगी? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सोवियत रूस। Next question, question number forty three है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य में निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी रामगंगा बांध। रामगंगा बांध का निर्माण उन्नीस सौ अठहत्तर में धामपुर बिजनौर के रामगंगा नदी पर किया गया था दोस्तों, जो एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच मीटर ऊंचा है। जबकि माता टीला बांध का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में बेतवा नदी पर ललितपुर में किया गया था। इसकी ऊंचाई पैंतालीस दशमलव बहत्तर मीटर है दोस्तों। रिहंद बांध सोनभद्र में रिहंद नदी पर स्थित है, इसकी ऊंचाई इक्यानवे दशमलव छियालीस मीटर है। मेजा बांध मिर्जापुर में बेलन नदी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई 40 फीट है, 40 मीटर है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44 है, उत्तर प्रदेश राज्य में परीक्षा बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, बेतवा नदी पर। उत्तर प्रदेश राज्य के राज्य में परीक्षा बांध बेतवा नदी पर बना है। इसके जलाशय का उपयोग बिजली उत्पादन के लिए परीक्षा थर्मल पावर प्लांट द्वारा किया जाता है। बेतवा नदी हमीरपुर के निकट यमुना नदी में मिल जाती है। क्वेश्चन नंबर अगला है 45, कृषि एवं पशुपालन से संबंधित 45 क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के मुख्य प्रकार की फसलें हैं, इनमें से कौन सी हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा रबी की फसलें। अक्टूबर नवंबर माह में की जाती है दोस्तों, और इन फसलों की कटाई मार्च अप्रैल तक कर ली जाती है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख रबी फसलें गेहूं है, जौ, चना, मटर, अलसी, सरसों, धनिया है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 है, निम्न कंद फसलों में से किसे गरीब का मित्र कहा जाता है? तो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, आलू इसका सही जवाब हो जाएगा। आलू का सब्जियों में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। इसकी उत्पादन क्षमता अन्य फसलों से अधिक है। यह एक सस्ती फसल है जिस कारण इसे गरीबों का मित्र कहा जाता है। यह फसल मूल रूप से दक्षिण अमेरिका की है और इसमें कार्बोहाइड्रेट और विटामिन भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। आलू की फसल का झुलसा रोग से सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है, 2017-18 के अनुसार दालों के वैश्विक उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, भारत का पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49, उत्तर प्रदेश में आपको यहाँ पे फिल करना है, में कृषि कुंभ 2018 का आयोजन किया गया था, तो कहाँ पर किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लखनऊ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 है दोस्तों, आलू के उत्पादन में भारत में उत्तर प्रदेश का स्थान क्या है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला स्थान है। आलू के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का भारत में प्रथम स्थान है दोस्तों, और इसके अलावा गन्ने के उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। 19 अगस्त को राष्ट्रीय आलू दिवस मनाया जाता है। भारत में केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में स्थापित किया गया है। महत्वपूर्ण जानकारी है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में केंद्र सरकार की अफीम की फैक्ट्री स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा गाजीपुर। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में केंद्र सरकार की अफीम की फैक्ट्री स्थित है दोस्तों, और जबकि प्रदेश में सर्वाधिक अफीम उत्पादन उत्पादक जिला बाराबंकी है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में रुई कपास की स्वदेशी किस्म की बुआई का उपयुक्त समय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो राइट जवाब आपको बताना है दोस्तों यहाँ पे। राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अप्रैल का पहला पखवाड़ा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 53 है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उत्पादक है, आपको यहाँ पे फिल करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश आम का सबसे बड़ा उत्पादक है राज्य है, जबकि मध्य प्रदेश अमरूद का, बिहार लीची का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। और आम का वैज्ञानिक नाम की यदि हम बात करें तो मैंगीफेरा इंडिका है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54 है, भारत में उत्तर प्रदेश के गन्ना उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश गेहूं, गन्ना, आलू, दुग्ध तथा कुल खाद्यान्न उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश का चावल उत्पादन में दूसरा स्थान है, प्रथम स्थान पश्चिम बंगाल का है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55, उत्तर प्रदेश के प्रमुख उत्पादकों में से एक है, इनमें से कौन सा एक है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी गन्ना, इसका सही जवाब हो जाएगा। उत्तर प्रदेश गन्ना उत्पादन में प्रथम स्थान पर होने के साथ ही सबसे अधिक क्षेत्रफल पर गन्ने का उत्पादन करने वाला राज्य भी है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में स्थित है। भारतीय चीनी अनुसंधान उत्तर प्रदेश के कानपुर में स्थित है। महत्वपूर्ण जानकारी है, ध्यान रखिएगा, प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ से। क्वेश्चन नंबर 56 है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण अनाज फसलों के नाम का उल्लेख करता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी चावल, गेहूं, बाजरा, जौ और मक्का, इसका सही जवाब बनेगा। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल चावल है, गेहूं, बाजरा, जौ और मक्का है। यह गेहूं, गन्ना और आलू के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। क्वेश्चन नंबर 57 है दोस्तों यहाँ पर, निम्न में से कौन सा राज्य भारत में खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश, इसका सही जवाब है। भारत में कुल खाद्यान्न उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश गेहूं, गन्ना, आम, आंवला, तरबूज, खरबूज, आलू, सब्जी, दुग्ध, चीनी, शहद आदि उत्पादन में देश में प्रथम स्थान रखता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 है, उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में मुख्य रूप से उगाई जाने वाली सुगंधित चावल की किस्म का नाम बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पर राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी काला नमक। काला नमक उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में मुख्य रूप से उगाई जाने वाली सुगंधित चावल की किस्म है दोस्तों। यह भारत के अच्छे गुणवत्ता वाले सुगंधित चावलों में से एक है। इसकी खेती बौद्ध काल सोल बौद्ध काल 600 ईसा पूर्व से की जा रही है। यह पूर्वी उत्तर प्रदेश के हिमालयी तराई क्षेत्र में काफ़ी मात्रा में उगाया जाता है। इसे उत्तर प्रदेश में सुगंधित काले मोती के रूप में भी जाना जाता है। चावल के अधिक उत्पादन के कारण चंदौली को चावल का कटोरा कहते हैं। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 है, दक्षिणी उत्तर प्रदेश का औरैया जिला प्रमुख रूप से किसका उत्पादक है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शुद्ध देसी घी का उत्पादक है दोस्तों।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 है, प्राकृतिक रूप से उगने वाली बहुवर्षीय घास जिसे स्थानीय बोली में के रूप में जाना जाता है, अमेठी जिले के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। स्थानीय लोग इस घास से कई प्रकार के सजावटी सामान और घरेलू उत्पाद बनाते हैं जिन्हें मूंज उत्पाद कहा जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सरपत इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल उत्तर प्रदेश में आमतौर पर या व्यापक रूप से उगाई नहीं जाती है? आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, कपास। उत्तर प्रदेश में व्यापक रूप से उगाई जाने वाली फसलों में गेहूं है, चावल है, तिलहन, गन्ना, जौ है। कपास उत्तर प्रदेश में नहीं उगाया जाता है। यहाँ की मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त नहीं है दोस्तों। कपास का उत्पादन प्रमुख रूप से गुजरात, महाराष्ट्र में किया जाता है। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा, कपास की खेती कहाँ की जाती है? तो गुजरात और महाराष्ट्र में। इसके लिए काली मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है। तो कपास की खेती काली मिट्टी में की जाती है। काली मिट्टी को उत्तर प्रदेश में करेल मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। महत्वपूर्ण जानकारी है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 है, उत्तर प्रदेश में नींबू प्रधानता कहाँ उगाया जाता है? आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सहारनपुर और मेरठ। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर और मेरठ जिले में नींबू उगाया जाता है। नींबू का वैज्ञानिक नाम साइट्रस लिमोन है, आप लोग ध्यान रखिएगा, साइट्रस लिमोन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 है दोस्तों, भारत के कुल गन्ना उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश पैदा करता है? तो राइट आंसर आपको देना है। तो राइट आंसर हो जाएगा 25 से 40%। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64 है, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है। इसके बाद आंध्र प्रदेश आता है, कर्नाटक, बिहार, गुजरात राज्यों का स्थान है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है वन्यजीव एवं अभ्यारण्य से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 65, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य। समसपुर पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है दोस्तों। वेदांथंगल पक्षी अभ्यारण्य ऑप्शन बी में जो दिया गया है यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। ऑप्शन सी में है घटप्रभा पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है। जायकवाड़ी पक्षी अभ्यारण्य महाराष्ट्र राज्य में स्थित है दोस्तों। आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 65, 66 है, माफ कीजिएगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारे राज्य के निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा लखीमपुर खीरी। वर्ष 1977 में सरकार ने लखीमपुर खीरी जिले के 614 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को दुधवा राष्ट्रीय उद्यान के रूप में आरक्षित घोषित किया। दुधवा से लगभग 30 किलोमीटर दूर स्थित एक अन्य आरक्षित क्षेत्र किशनपुर अभ्यारण्य को मिलाकर वर्ष उन्नीस सौ में दुधवा टाइगर रिजर्व बनाया गया। यह राष्ट्रीय उद्यान बाघों और बारहसिंगा के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67 है, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है। तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी, चंदौली में स्थित है। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में स्थित है, जो वाराणसी से 70 किलोमीटर दूर है। इस अभ्यारण्य की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन में एशियाई शेरों को संरक्षण देने के लिए किया गया है। शेरों के अलावा यहाँ शाही, काले हिरन, चीतल, जंगली सुअर, सांभर, नीलगाय और भारतीय चिंकारा जैसे कई अन्य जानवर पाए जाते हैं दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68 है, चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69 है, निम्न वन्यजीव अभ्यारण्यों में से कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 70 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो राइट आंसर बनेगा 25 नवंबर 1974 इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 71 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में शेर सफारी स्थित है, कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा इटावा में स्थित है। उत्तर प्रदेश में शेर सफारी इटावा जिले में स्थित है तथा नाइट सफारी नोएडा में स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 72, निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अमनगढ़। उत्तर प्रदेश में बाघों के संरक्षण हेतु 3 टाइगर रिजर्व स्थापित किए गए हैं। पहला tiger reserve Dudhwa tiger reserve Lakhimpur Kheri है, जो सन उन्नीस सौ सत्तासी में, आप लोग ध्यान रखिएगा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सत्तासी में बनाया गया था। दूसरा अमनगढ़ टाइगर रिजर्व बिजनौर है, जिसकी स्थापना वर्ष 2012 में। तीसरा पीलीभीत टाइगर रिजर्व, जिसकी स्थापना 2014 में की गई थी। और हाल ही में उत्तर प्रदेश के रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य चित्रकूट को राज्य के चौथे तथा भारत का तिरपनवां बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया है। यह बुंदेलखंड क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का पहला टाइगर रिजर्व होगा दोस्तों। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण जानकारी है। भारत में बाघ संरक्षण परियोजना की यदि हम बात करें तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को देश की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा देश के प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड से शुभारंभ किया गया था। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जनगणना से संबंधित क्वेश्चन नंबर 73 है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 67.68% है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 74 है, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य के सर्वाधिक और न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले क्रमशः हैं, इनमें से कौन से हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर इलाहाबाद और Mahoba, option D right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 75 है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद कौन सा था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी कानपुर नगर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76 है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के संबंध में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है Allahabad Prayagraj. Next question, question number 77 है दोस्तों, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का वृद्धि प्रतिशत क्या है इनमें से? तो राइट आंसर हो जाएगा 20.23%। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 78 है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य का भारत में कौन सा स्थान है आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा प्रथम स्थान है दोस्तों। भारत की 15वीं जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जो कुल जनसंख्या की यदि हम बात करें तो उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस है और इस प्रकार भारत में जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, जबकि सबसे कम जनसंख्या गोवा राज्य की है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 79, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात है आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 912। जनसं-, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य का लिंगानुपात 912 और भारत का लिंगानुपात की यदि हम बात करें तो 943 है, आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 80 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य में किस जनपद में लिंग अनुपात सबसे अधिक है आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जौनपुर, इसका सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81 है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है कितनी है? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पर वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या लगभग उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 82, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की आबादी क्या थी? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा लगभग 200 मिलियन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83 है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सर्वाधिक है आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इलाहाबाद, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84 है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है?
तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 77.73%। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 85 है, उत्तर प्रदेश भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है और जनगणना 2011 तक दी गई संख्या के अनुसार इसकी आबादी घनत्व आपको बताना है प्रति वर्ग किलोमीटर है, कितना है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 829 प्रति वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86 है, जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश भारत के राज्यों में किस पायदान स्थान पर है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, पहले स्थान पर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87 है, नीचे दिए गए राज्यों में महिला साक्षरता दर कहाँ सबसे कम है? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की साक्षरता दर क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ की साक्षरता दर जनगणना 2011 के आधार पर 77.29% है, जबकि 2001 में साक्षरता दर 68.71% थी। तो दिए गए ऑप्शंस में से कोई भी ऑप्शन यहाँ पर सटीक नहीं है दोस्तों, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 है, जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में बाल लिंगानुपात क्या है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का। दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे मिस हो गया है, क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 90 यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में बाल लिंगानुपात क्या है? तो राइट आंसर आपको बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 902 है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है खनिज एवं उद्योग से संबंधित क्वेश्चन नंबर 91, उत्तर प्रदेश में चमड़ा व्यवसाय का एक प्रमुख केंद्र है। तो राइट आंसर आपको बताना है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कानपुर उत्तर प्रदेश में चमड़ा व्यवसाय का एक प्रमुख केंद्र है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 है, फर्रुखाबाद कला का पर्याय बन गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा हाथ छपाई, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर 93 है दोस्तों, प्रमुख आभूषण बाजार उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मेरठ। मेरठ उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आभूषण बाजार है। यह देश के शीर्ष 10 आभूषण बाजारों में से एक है। उद्योग के आधार पर शहर में लगभग 40,000 से अधिक कारीगर आभूषण क्षेत्र में कार्यरत हैं, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में फिरोज शाह किसके लिए प्रसिद्ध था? फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कांच की चूड़ियाँ, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत है आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी परमाणु विद्युत संयंत्र लखनऊ। ऑप्शन सी यहाँ पे इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर में है, कांच उद्योग फिरोजाबाद में है दोस्तों। डीजल लोकोमोटिव वाराणसी में स्थित है। परमाणु विद्युत संयंत्र की यदि हम बात करें तो नारौरा बुलंदशहर में है, ना कि लखनऊ में। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96 है, उत्तर प्रदेश में भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौरानवे में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 97 है, उत्तर प्रदेश सरकार की एक जिला एक उत्पाद योजना का लक्ष्य उत्तर प्रदेश में, यहाँ पे आपको फिल करना है, को प्रोत्साहित करना है। किसको प्रोत्साहित करना है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी स्वदेशी और विदेश उत्पाद, विशेष उत्पाद, स्वदेशी और विशेष उत्पाद। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोजेक्ट योजना योगी सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश के सभी जिलों को विकसित करना तथा उन्हें एक नई पहचान दिलाने के लिए 24 जनवरी 2018 को शुरू की गई थी। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98 है, उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2018 में यूपी खादी नामक ब्रांड के तहत राज्य में निर्मित खादी वस्त्र के संवर्धन हेतु किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अमेजॉन। ऑप्शन डी सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 99 है, उत्तर प्रदेश राज्य में विशेष आर्थिक क्षेत्र विद्यमान है। कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र विद्यमान है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 20, इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला 100 है क्वेश्चन नंबर, उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा शहर अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए जाना जाता है, इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा चुनार। उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा शहर चुनार अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 101 है, राज्य में व्यवसाय स्थापित करने के उद्देश्य से उद्योग बंधु उत्तर प्रदेश सरकार का प्रमाणित यहाँ पे आपको फिल करना है, स्तरीय निकाय है और यह सभी औद्योगिक अनुमोदनों को समाहित करता है। तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 3, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है, भारत से सॉफ्टवेयर निर्यात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश किस स्थान पर है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी दूसरे स्थान पर है दोस्तों। भारत में भारत से सॉफ्टवेयर निर्यात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है दोस्तों, जबकि भारत से सॉफ्टवेयर निर्यात में पहले स्थान पर कर्नाटक है। उत्तर प्रदेश में आई IT उद्यम नोएडा, गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, कानपुर और लखनऊ तक सीमित है। आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103 है, उत्तर प्रदेश राज्य में आपको यहाँ पे फिल करना है। शहर पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुरादाबाद, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। मुरादाबाद पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प के लिए, सहारनपुर लोहे के बाट उद्योग ऑप्शन ए में दिया गया है। आगरा, आगरा यहाँ पे मिट्टी खिलौना उद्योग के लिए है और लखनऊ जरदोजी व चिकनकारी के लिए है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 है, मथुरा, दिग्बोई और पानीपत में परिष्करणशालाएं किसके द्वारा स्थापित की गई हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा option C Indian Oil Corporation Limited द्वारा, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105 है, बेराइट तथा एंडालुसाइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सोनभद्र, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। नंबर 106 से क्वेश्चन नंबर 106 है, उत्तर प्रदेश का सहारनपुर शहर निम्नलिखित किस कला और शिल्प के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी लकड़ी पर नक्काशी, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। लकड़ी पर नक्काशी के लिए सहारनपुर विश्व प्रसिद्ध है। चूड़ी उद्योग की यदि हम बात करें तो चूड़ी उद्योग फिरोजाबाद, कालीन उद्योग भदोही और इत्र और सुगंध उद्योग कन्नौज, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107 है, उत्तर प्रदेश के किस शहर को सुहाग नगरी कहा जाता है या शहर कांच की चूड़ियां बनाने के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फिरोजाबाद। उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद शहर को सुहाग नगरी या चूड़ी नगरी कहा जाता है। यह शहर कांच की चूड़ियां बनाने के लिए प्रसिद्ध है। फिरोजाबाद जिले का मुख्यालय फिरोजाबाद ही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर निम्नलिखित में से किस हथकरघा हैंडलूम उत्पादन केंद्रों के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चिकन कारीगरी। उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर चिकन कारीगरी, हथकरघा, हैंडलूम उत्पादन केंद्रों के लिए प्रसिद्ध है। चिकन लखनऊ की प्रसिद्ध कढ़ाई व कशीदा की शैली है जिसका प्रयोग कपड़ों, कुर्तों व साड़ियों पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109 है, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर चिकनकारी साड़ियां नामक सुंदर कढ़ाई वाली साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लखनऊ, इसका सही जवाब बनेगा। उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर चिकनकारी साड़ियां नामक सुंदर कढ़ाई वाली साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश का शहर फिरोजाबाद निम्नलिखित में से किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कांच। उत्तर प्रदेश का फिरोजाबाद शहर कांच के उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111 है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर में भारतीय रेल की कोच निर्माण इकाई आधुनिक रेल कोच फैक्ट्री स्थित है? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए रायबरेली। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में वह कौन सा एकमात्र क्षेत्र है जहां तांबा पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ललितपुर।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 है, इनमें से कौन सा स्थान धातु की कला, रंगीन तामचीनी और जटिल नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114 है दोस्तों, उत्तर प्रदेश के उद्योग बंधु की शाखा संरचना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी 3, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में उद्योग बंधु की इस समय 3 शाखाएं जिला स्तर, मंडल स्तर व राज्य स्तर पर हैं। उद्यमिता और उद्योग की, को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने निवेश मित्र योजना शुरू की है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115 है, उत्तर प्रदेश राज्य में कौन सा जनपद तेल रिफाइनरी के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी मथुरा। मथुरा में स्थित मथुरा रिफाइनरी उत्तर प्रदेश के उत्तरी पश्चिम क्षेत्र में पेट्रोलियम उत्पादों की मांग को पूरा करने के उद्देश्य के साथ जनवरी 1982 में स्थापित किया गया था। यह इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की छठी रिफाइनरी है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116 है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की तेल रिफाइनरी उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मथुरा में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117 है, उत्तर प्रदेश में एकमात्र तेल रिफाइनरी कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मथुरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118 है, एसोचैम उत्तर प्रदेश एक राज्य स्तरीय वाणिज्य और उद्योग का प्रमुख चैम्बर ऑफ ट्रेड है जो निजी सर-, सहकारी और सार्वजनिक क्षेत्रों में बड़ी, माध्यम और छोटी इकाइयों का प्रतिनिधित्व करता है। एसोचैम यूपी का पूरा रूप क्या है आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा इस क्वेश्चन का option D, the associated chambers of commerce and industry of Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119 है, इनमें से कौन सी मुख्य एजेंसियों में से एक नहीं है जो उत्तर प्रदेश में भारी मात्रा में अनाज भंडारण में शामिल है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एफडीआई। किसी एक देश की कंपनी का दूसरे देश से निवेश किया जाता है तो उसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई कहा जाता है। इसका संबंध अनाज भंडारण से नहीं है। जबकि भारतीय खाद्य निगम एफसीआई, केंद्रीय भंडारण निगम सीडब्ल्यूडी तथा राज्य भंडारण निगम एसडब्ल्यूसी अनाज भंडारण के लिए उत्तरदायी हैं। आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120 है, कृषि आर्थिक अनुसंधान केंद्र की रिपोर्ट 14-15 के अनुसार उत्तर प्रदेश के बारे में कौन सा सच नहीं है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश में 5 भारतीय कृषि अनुसंधान आईसीएआर संस्थान है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 121 क्वेश्चन नंबर, उत्तर प्रदेश किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश चुनार काली मिट्टी के बर्तन के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर अगला 122, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस शहर में लकड़ी से बने ताल वाद्य ढोलक बनाने की 300 छोटी इकाइयां हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमरोहा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123 है दोस्तों, बदायूं अपने जरी जरदोजी उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है। यह काम मुख्य रूप से बदायूं, बिसौली और दातागंज तहसील में किया जाता है। लगभग 35% परिवार उस उद्योग में लगे हुए हैं। स्थानीय रूप से इस काम को किस को भी कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इस काम को कार चोबी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124 है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला विशिष्ट और उत्कृष्ट डिजाइनों वाले कालीनों के उत्पादन और निर्यात के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, भदोही इसका सही जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर 125 है, निम्न में से कौन सी कंपनी का उत्तर प्रदेश में विनिर्माण सेटअप नहीं है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्कोडा। स्कोडा की विनिर्माण इकाई महाराष्ट्र में स्थापित है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 है, उत्तर प्रदेश का बुलंदशहर जिले में कौन सा स्थान चीनी मिट्टी की चीज़ों के लिए जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, खुर्जा इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में माना जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कानपुर इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कांच की चूड़ियों और कांच से बनी वस्तुओं के उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, फिरोजाबाद। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129 है, मुरादाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, धातु की कलाकृतियों के लिए। मुरादाबाद उत्तर प्रदेश प्रांत का एक नगर है जो कि पीतल हस्तशिल्प के निर्माण के लिए, निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। रामगंगा नदी के तट पर स्थित मुरादाबाद पीतल पर की गई हस्तशिल्प के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। रामगंगा और गंगा यहाँ की दो प्रमुख नदियाँ हैं। रामगंगा के किनारे स्थित हाफिज साहब की मज़ार भी यहाँ देखने योग्य है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130, उत्तर प्रदेश राज्य में इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो यहाँ पर राइट आंसर बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, नोएडा। उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना नोएडा में की जा रही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131 है, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर अपने कास्ट बेल के लिए पूरे विश्व में विख्यात है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जलेसर इसका सही जवाब बनेगा। उत्तर प्रदेश का जलेसर शहर कास्ट बेल के लिए पूरे विश्व में ख्याति प्राप्त है। जलेसर उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में स्थित कस्बा टाउन है। जलेसर ब्रास और पीतल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसे ही कास्ट बेल भी कहा जाता है। इसको बनाने के लिए ब्रास में लोहा मिलाया जाता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132 है, अलीगढ़ किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अलीगढ़ तालों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ऊर्जा संसाधनों परियोजना से संबंधित क्वेश्चन नंबर 133, निम्नलिखित में से कौन सा नाभिकीय शक्ति संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, नरौरा।
नरौरा उत्तर प्रदेश में स्थित है दोस्तों। कैगा की यदि हम बात करें तो कैगा कर्नाटक में है, कलपक्कम तमिलनाडु में है और काकरापारा गुजरात में है। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134, उत्तर प्रदेश में किस जिले में सर्वप्रथम सोलर ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अलीगढ़। प्रश्न काल के अनुसार उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले के हरदुआगंज नामक स्थान पर 660 मेगावाट का सोलर ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया गया था और इस संयंत्र के निर्माण का कार्य जापानी कंपनी तोशिबा ने किया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135 है, उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1983। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 136, परिवहन से संबंधित। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लखनऊ मेट्रो योजना के प्रथम चरण में मेट्रो सेवा अक्टूबर 2016 में कहां से कहां तक चलाने की योजना है? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी, ट्रांसपोर्ट नगर से चारबाग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137 है, माननीय मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव द्वारा 27 सितंबर 2014 को लखनऊ मेट्रो का शिलान्यास किया गया। प्रथम चरण में लखनऊ मेट्रो को कब शुरू करने की योजना है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी, अक्टूबर 2016। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138 है, उत्तर प्रदेश में लखनऊ मेट्रो के प्रथम चरण में कहाँ से कहाँ तक मेट्रो का चलना प्रस्तावित है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा ट्रांसपोर्ट नगर से चारबाग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 139 है, जुलाई 2018 की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ऊंचाई वाली सड़क कहां से कहां तक फैली हुई है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा यूपी गेट से गाजियाबाद में राजनगर विस्तार। क्वेश्चन नंबर अगला 140, उत्तर प्रदेश राज्य में यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित किन दो शहरों को जोड़ने के लिए बनाया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी, आगरा और नोएडा, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141 है, उत्तर प्रदेश सरकार की यमुना एक्सप्रेसवे का उद्घाटन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव द्वारा कब किया गया था? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन सी, 9 अगस्त 2012। क्वेश्चन नंबर अगला है जनजातियां, 142 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश के अधिसूचित अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल नहीं है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा option B Tadvi, option B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143 है, उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा इस क्वेश्चन का।
ऑप्शन बी थारू। उत्तर प्रदेश की थारू जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। थारू जनजाति मुख्य रूप से उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। यह संयुक्त परिवार प्रथा वाली जनजाति है। थारू जनजाति हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144 है, ऐतिहासिक स्थल से संबंधित उत्तर प्रदेश के किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन डी खुर्जा, इसका सही जवाब है। खुर्जा भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के बुलंदशहर जिले में स्थित है। खुर्जा को सिरेमिक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, उत्तर प्रदेश में यूपी पर्यटन द्वारा बुंदेलखंड सर्किट में निम्न में से कौन से गंतव्य शामिल हैं? तो राइट आंसर बनेगा बिठूर, चित्रकूट, झांसी, कालिंजर, महोबा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146 है, जिला मुख्यालय बलिया शहर महार से का जन्म स्थान और कर्म स्थान माना जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, भृगु इसका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 147, इनमें से क्या उत्तर प्रदेश में नहीं है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा option D Victoria Memorial. Victoria Memorial Kolkata में स्थित एक प्रसिद्ध स्मारक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 148 है, रूमी दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो राइट आंसर बनेगा option A Lucknow. Question number अगला 149, उत्तर प्रदेश के किस जिले में किछौछा दरगाह शरीफ स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अंबेडकर नगर। किछौछा शरीफ को प्रसिद्ध सूफी संत सैयद मखदूम अशरफ जहांगीर साहब की दरगाह का नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150 है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर में कुंभ मेला लगता है? तो यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा option B Allahabad. Chapter wise questions को सॉल्व करेंगे दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 201 से। क्वेश्चन नंबर 201 है, उत्तर प्रदेश किस कढ़ाई शैली के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी चिकनकारी के लिए। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 202 है, हस्तशिल्प के अंतर्गत आने वाली चिकनकारी का कार्य मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा लखनऊ में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 203, उत्तर प्रदेश के उन लोक संगीत का नाम बताएं जो मानसून के महीनों में गाया जाता है और जो विरह के भाव को दर्शाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, कजरी इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 204 है, आगरा घराने के उस्ताद विलायत हुसैन खान ने यहाँ पे आपको फिल करना है, उपनाम से कई रागों में बंदिशों की रचना की है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, प्राण पिया। अगला क्वेश्चन 205 क्वेश्चन नंबर है, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गिद्धा नृत्य। उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है, गिद्धा नृत्य जो है पंजाब का लोक नृत्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 206 है, छठ पूजा में किस भगवान की पूजा की जाती है जो उत्तर प्रदेश, झारखंड और, और बिहार का एक बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी रवि। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 207 है, प्राचीन पुरुषों द्वारा चाक से बनाए गए चित्र अथवा गहरे लाल रंग के चित्र उत्तर प्रदेश के किस जिले में अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मिर्जापुर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, प्रमुख संस्थान संग्रहालय विश्वविद्यालय से संबंधित क्वेश्चन नंबर 208, यूपी शिक्षा के संदर्भ में बीएचयू का पूर्ण रूप क्या है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 209, भातखंडे संगीत संस्थान विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा लखनऊ में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 210, जगतगुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय दुनिया में अपनी तरह का पहला विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चित्रकूट में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 211 है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी 1916 में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 212 है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर में राजकीय कला एवं शिल्प महाविद्यालय government college of art and craft स्थित है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए लखनऊ में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 213 है दोस्तों, भारत कला भवन कहाँ स्थित है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी बनारस में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 214, केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान उत्तर प्रदेश के किस शहर में है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बरेली में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 215 है, औद्योगिक आविष्कालुता विज्ञान शोध केंद्र स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा लखनऊ में स्थित है। औद्योगिक विष विज्ञान शोध केंद्र लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। राष्ट्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान दोस्तों कानपुर में स्थित है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी में है। केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। केंद्रीय अंतरस्थलीय मात्स्यिकी अनुसंधान संस्थान प्रयागराज में है। राष्ट्रीय उद्यमिता तथा लघु व्यवसाय विकास संस्थान नोएडा में है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण जानकारी है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 216 है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की? तो राइट जवाब यहाँ पे बनेगा ऑप्शन डी मदन मोहन मालवीय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 217 है, बीएचयू किस शहर में स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा वाराणसी में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 218 है, ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश कलाकारों को छात्रवृत्ति से पुरस्कृत करता है, इनमें से कौन सा विषय क्षेत्र नहीं है जिनमें इन छात्रवृत्तियों को दिया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फैशन डिजाइनिंग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 219 है, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में विश्वविद्यालय नहीं है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी बरकत उल्लाह विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 220 है, उत्तर प्रदेश में Lalit Kala Akademi national academy of art क्षेत्रीय केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी लखनऊ में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 221 है, कानपुर में स्थित कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का नाम किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चंद्रशेखर आजाद। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 222 है, कानपुर में उन्नीस सौ छियासठ में स्थापित किस विश्वविद्यालय का नाम एक मराठा राजा के नाम पर रखा गया था? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा छत्रपति साहूजी महाराज विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 223 है, काशी विद्यापीठ वाराणसी की स्थापना किसने की? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी शिव प्रसाद गुप्ता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 224 है, निम्नलिखित में से किस शहर में सेंट्रल फुटवेयर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आगरा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 225 है, लखनऊ में क्षेत्रीय केंद्र प्रिंट मेकिंग, मूर्तिकला, मिट्टी के बर्तन और चित्रकला के विषयों से कलाकारों को कार्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया था। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी ललित कला अकादमी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 226 है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्वविद्यालय 1917 में सेंट्रल हिंदू कॉलेज के साथ अपने प्रथम घटक कॉलेज के रूप में शुरू किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन डी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 227 है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रामपुर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 228 है, उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को पूर्व का ऑक्सफोर्ड नाम से जाना जाता था? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 229 है, उत्तर प्रदेश में विकलांग व्यक्तियों के लिए विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चित्रकूट में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 229 है, उत्तर प्रदेश में विकलांग व्यक्तियों के लिए विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? रिपीट हो गया है दोस्तों एक क्वेश्चन, तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा चित्रकूट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 230 है, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर भारतीय शर्करा तकनीकी संस्थान स्थित है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी कानपुर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 231 है, उत्तर प्रदेश का बीज प्रमाणीकरण ब्यूरो कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आलमबाग लखनऊ में स्थित है और इसकी स्थापना 2002 में की गई थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है कल्याणकारी योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन नंबर 232, निम्न में से किस राज्य में भारत के प्रथम अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया था? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 233 है, उत्तर प्रदेश में किसके प्रचार हेतु कन्या सुमंगला योजना की शुरुआत की गई थी? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा लड़कियों के लिए स्वास्थ्य एवं शैक्षणिक मानक। क्वेश्चन नंबर 234 है, उत्तर प्रदेश में यहाँ पे आपको फिल करना है हेतु सबरी संकल्प अभियान की शुरुआत की गई थी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुपोषण दूर करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 235 है दोस्तों, किशोरी बालिका योजना वर्ष में कितने दिनों के लिए विद्यालय में उपस्थित न होने पर लड़कियों को संतुलित आहार प्रदान करने की पेशकश करती है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 300, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 236 है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभ प्राप्त करने के संबंध में उत्तर प्रदेश राज्य को किस स्थान, कौन सा स्थान प्राप्त है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए पहला स्थान प्राप्त है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 237 है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया दस्तक अभियान निम्न में से किससे संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जापानी इंसेफ्लाइटिस का उन्मूलन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 238 है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत वर्ष 2016 की कक्षा 12 में उत्तीर्ण चयनित छात्राओं को प्रोत्साहन हेतु कितनी धनराशि प्रदान की गई है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी 30,000। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 239, श्री अखिलेश यादव के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पत्रकारों की मदद एवं सहायता हेतु किस हेल्पलाइन नंबर का को प्रारंभ किया गया था? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा 1880। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 240 है, कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस कक्षा में उत्तीर्ण होने पर प्रोत्साहन हेतु धनराशि दी जाती है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 12वीं कक्षा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 241 है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत छात्राओं को प्रोत्साहन हेतु कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए 30,000। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 242 है दोस्तों, हाल ही में समाजवादी पार्टी द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य में वृद्धावस्था पेंशन की धनराशि कितने से बढ़ाकर कितनी की गई है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी 300 से बढ़ाकर 400 प्रतिमाह। और अब मुख्यमंत्री पेंशन योजना के अंतर्गत वृद्धा पेंशन की धनराशि बढ़ाकर 500 रुपये कर दी गई है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 243 है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना का प्रारंभ की गई। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी जनवरी 2014 में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 244 है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना का आरंभ की गई। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जनवरी 2014। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 245 है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टैंड अप इंडिया स्कीम का प्रारंभ किस शहर में किया? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी नोएडा, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है प्रमुख व्यक्तित्व से संबंधित क्वेश्चन नंबर 246, परमहंस योगानंद गिरी जिन्होंने पश्चिम को योग के ज्ञान से परिचित किया का जन्म यहाँ पे आपको फिल करना है में हुआ था। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी गोरखपुर में हुआ था, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 247 है, वर्ष 1857 के विद्रोह में कानपुर के नेता कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नाना साहब, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 248 है, निम्नलिखित हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायकों में से किसका संबंध उत्तर प्रदेश राज्य से था? तो राइट आंसर हो जाएगा option D Siddheshwari Devi, option D right answer बनेगा। क्वेश्चन नंबर 249 है, अनुभवी सुपरस्टार अमिताभ बच्चन उत्तर प्रदेश के किस शहर से हैं? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए प्रयागराज इलाहाबाद। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 250 क्वेश्चन नंबर, अवध की रियासत से उस प्रसिद्ध योद्धा बेगम का नाम क्या है जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के साथ होने वाली लड़ाई से भाग लिया था? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन।